नौस्ते मित्रो आज हम इश्वर की और चैनल में एक बहुत प्यारा सा भजन सुनेंगे गुरु संकर के बारे में गुरु संकर को जिसने पूजा उसका ही उद्धार हुआ अन्तकाल में भवसागर से उसका बेड़ा पार हुआ बोले संकर की पूजा करो गुरु संकर की पूजा करो ध्यान इनके चर्णों में धरो शिव संकर को जिसने पूजा उसका ही उद्धार हुआ गुरु संकर को जिसने पूजा उसका ही उद्धार हुआ अंसकाल में भवसागर से उसका बेडा पार हुआ डमरू वाला है जग में दयालू बड़ा डमरू वाला है जग में दयालू बड़ा दीन दुखियों को दाता दयालू बड़ा सबको देता है गुरू आसरा इनके चर्णों में जो आया उनका बेडा पार हुआ इनके ज्यान से सब लोग यूही रे उद्धार हुआ औले संगर गे पूजा करो गुरू संकर की पूजा करो ध्यान इनके चर्णों में धरो हर हर गुरू देव शिव संभू इनके ध्यान योग शिविर में सबको सक्ति पात हुआ जो सक्ति पात का शक्ति पाये वो सब ही उद्धार हुए नाग देवता मनुष्य पर सद्गुरू की क्रिपा हुआ अंतकाल में भवसागर से उसका ही उद्धार हुआ बोले संकर की पूजा करो हर हर महादेव शिव संभू शिव संकर को जिसने पूजा उसका ही उद्धार हुआ अंतकाल में भवसागर से उसका बेड़ा पार हुआ तो गुरू गीता में शिव और गुरू की पूजा बहुत ही महत्व बताए गई है और ये बताए है शिव ही गुरू है गुरू ही शिव है यहाँ गुरू गीता में बताए गया है स्वेम भगवान शिव शंकर ने पारवती को ये गुरु गीता सुनाय था तो इसलिए यह भजन बहुत ही अच्छा है और ये भजन को काने से आप मोक्ष प्राप्त कर सकते हैं जै शी राम बोलो सद्गुरु भगवान की जै गुरु बिन भवनी दिता रही न कोई जो विरंची संकर सम होई शी राम चैत्र मानस में लिखा है